तो दोस्तों स्वागत है हमारा नए ब्लॉग में। तो दोस्तों हम लोगों को जाना था धौलपुर से आगे Damoh waterfall. भाई तो मेरा एक फ्रेंड है त्रिशांत और एक संतोष, हम लोग अपनी बाइक से निकल पड़ते हैं और भाई बाइक ऐसी ले जाते हैं जो हमारी साठ से सत्तर का एवरेज है। सबसे पहले पेट्रोल डलाते हैं और ये आप देख पा रहे हैं ये आपका धौलपुर हाईवे है जो कि बिल्कुल सपाट रोड है, आपको मज़ा आ जाएगा यहाँ बाइक चलाने में। भाई मौसम भी थोड़ा अच्छा हो रहा था तो हम लोग निकल पड़े थे Damoh waterfall के लिए। आप देख पाएंगे नज़ारे कितने अच्छे नज़ारे हैं। और भाई रोड तो बहुत अच्छा है आगरा से धौलपुर, और धौलपुर से जो करौली वाला रास्ता गया है वो आपका सरमथुरा में ये वाटरफॉल था जो कि हमें लोगों ने बताया था। तो आप देख पाएंगे हम लोग निकल पड़े थे भाई, रास्ते में काफ़ी इंजॉय कर रहे थे। आप संतोष को देख पा रहे होंगे कितना मज़े कर रहा है। और ये थोड़ा पथरीला इलाका है, यहाँ थोड़े राजस्थान में गर्मी भी ज़्यादा रहती है। अगर आप जाने का प्लान कर रहे हैं तो मौसम अच्छा देख कर ही जाएँ और अपने साथ जो ज़रूरत की चीज़ें होती हैं सेफ्टी किट वगैरह वो आप ले जा सकते हैं। थोड़ा वीडियो वीडियो शूट करते हैं तो भाई हम पहुंच जाते हैं सरमथुरा। आप देख पाएंगे ये नया रोड बना है सरमथुरा से। सरमथुरा में बताना चाहूँगा शिव जी का मंदिर भी फेमस है, वहाँ पे एक मंदिर है शिव जी का, काफ़ी फेमस मंदिर है और आपको काफ़ी सारी चीज़ें भी घूमने को मिल जाएगी सरमथुरा के अंदर। आप देख पाएंगे व्यू, आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा व्यू आ रहा था। भाई हमें Damoh waterfall पहुंचना ही पहुंचना था। आगरा से इसका डिस्टेंस 108 या 110 किलोमीटर पड़ता है। तो हम लोगों ने मन मरा लिया था कि हमें आज किसी भी हालत में Damoh waterfall पहुंचना ही पहुंचना है। तो हम लोग एक भैया की हेल्प लेते हैं, भैया बोलते हैं मैं लिफ्ट दे दो, मैं Damoh waterfall के पास ही रहता हूँ। तो हम लोग उन भैया की मदद से और रास्ते में जगह जगह लोगों से पूछते हुए हम आखिरकार आगे की ओर बढ़ रहे थे। भाई आगे आपको वीडियो के अंदर इतना अच्छा व्यू देखने को मिलेगा आपको Damoh waterfall. अगर आप आने की सोच रहे हैं तो मेरी वीडियो आपके लिए कारगर हो सकती है। भाई गांव से रास्ता होता हुआ ये रास्ता Damoh waterfall की तरफ जाता है। आप देख पाएंगे व्यू के अंदर भाई कोई पक्का रोड नहीं है। कई बार तो हमारी गाड़ी भी यहाँ पर स्लिप हो गई थी। आप देख पाएंगे जैसे कि वीडियो में पूरा पथरीला इलाका है। भाई हमने काफ़ी मतलब ऐसे रास्ते हमने बहुत कम ही देखे हैं क्योंकि रोड नहीं है। एक तो ये जंगल का इलाका पड़ता है सरमथुरा के अंदर। यहाँ पर ये प्राकृतिक Damoh waterfall है जो कि आपका तीन सौ ढाई सौ से तीन सौ ऊपर से पानी इस पर गिरता है। और आप देख पाएंगे देखो ये झरना है, ये जब बारिश चलती है तो इसमें आपको काफ़ी सारा वाटरफॉल का पानी आपको आते हुए दिखेगा। छोटी सी दुकान भी है क्योंकि काफ़ी लोग यहाँ पर आते हैं आगरा से ट्रैवलिंग करने के लिए, काफ़ी राइडर आते हैं। तो भाई हमें प्यास लग रही थी तो हम लोग पानी वानी पीते हैं। ये नीचे का रास्ता आप देख पा रहे हैं, इसी रास्ते के द्वारा हम नीचे जाते हैं और ऊपर हमने अपनी गाड़ी पार्किंग लगा दी थी। आप पार्किंग भी लगा देंगे क्योंकि गाँव के कुछ लोग पार्किंग का ठेका लेने लग गए। तो आप भाई व्यू देख पा रहे होंगे, मैं संतोष त्रिशांत, भाई आप देख पा रहे होंगे कितना अच्छा व्यू है। ऐसा लग रहा होगा आपको जैसे आप शिमला मनाली पहुंच गए या नैनीताल पहुंच गए। ये आप सामने जो देख पा रहे हैं ये तीन सौ 300 फीट की हाइट पे ऊपर, यहाँ से ऊपर से झरना गिरता है जब बारिश होती है तब आपको ये व्यू देखने को मिलेगा। जब हम पहुँचे थे पंद्रह दिन से बारिश नहीं हुई थी, इस वजह से हमें इतना अच्छा व्यू देखने को नहीं मिल रहा था। भाई लोग बताते हैं कि करौली के रास्ते से, करौली के जंगलों से यहाँ पे कभी कभार बाघ भी देखने को मिलता है। ये जंगल काफ़ी ख़तरनाक है, तो अपनी सेफ्टी पर ही आएँ और अपने साथ सारी सेफ्टी किट भी लेके आएँ। भाई हम लोग तो काफ़ी थक गए थे क्योंकि काफ़ी नीचे आपको उतरना पड़ता है वाटरफॉल देखने के लिए, पूरा पथरीला इलाका है और आपको व्यू बहुत अच्छा मिलेगा। पर मेरी सलाह यह है कि आप गर्मी में कभी ना जाएं, मौसम जब अच्छा हो और आपका फ्रेंड सर्कल काफ़ी बड़ा है, अकेले जाने का कोशिश ना करें क्योंकि आप परेशान हो सकते हैं। आपका ग्रुप है तो आप ग्रुप के साथ जा सकते हैं और आप देख पाएंगे कितना अच्छा एरिया है आपको देखने में, रेड कलर के पत्थर दिख रहे हैं आपको और बहुत ही अच्छा व्यू था यार, मज़े आ गया था हम लोगों को। पर थकान भी काफ़ी हो रही थी क्योंकि इन पत्थरों से गर्मी हीट निकलती है और बारिश हो नहीं रही थी पंद्रह दिन से राजस्थान में, तो बहुत गर्मी थी। आप ऊपर से देख पाएंगे कुछ लोग ऊपर भी खड़े हुए हैं, यहाँ से ऊपर का रास्ता भी है, अगर हम नीचे नहीं उतरते तो हम ऊपर ही ऊपर से हम जा सकते थे। ये वाटरफॉल का कुंड है, लोग बताते हैं बहुत गहरा है।